Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, Manipur स्टेट का Exam 6 Jun को बारह बज के दोपहर तीन बजकर के बीस मिनट तक हो चुका है और ये शांतिपूर्ण हो चुका है। कोई किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं आई है इस Exam के दौरान। अब आज इस वीडियो में हम ये चर्चा करेंगे कि इसका Paper कैसा था, क्या ये सेवंथ ऑफ मई 23 जैसा था या फिर डिफिकल्ट था या फिर इजी था, इसके बारे में इस वीडियो में चर्चा करेंगे। साथ ही साथ ये भी चर्चा करेंगे कि क्या ये नॉर्मलाइजेशन सिस्टम भी होगा और अगर नॉर्मलाइजेशन सिस्टम होगा तो cutoff पर क्या फर्क पड़ेगा और Paper के डिफिकल्टी लेवल से भी cutoff पर क्या फर्क पड़ेगा, इससे इस वीडियो में हम इस विषय पर पूरी चर्चा करेंगे। तो जो Paper है वो Paper एलएन की वेबसाइट पर पड़ा हुआ है, आप ये वेबसाइट सर्च करके देख सकते हैं। जो Manipur का सिक्स्थ ऑफ जून 23 को Exam हुआ था उसका Paper सॉल्यूशन के साथ में एलएन की वेबसाइट पर है, तो आप वहाँ से देख सकते हैं। आप भी इसको, अ, Paper को सॉल्व कर सकते हैं इसमें। अब हम बात करें इस Paper के बारे में कि ये Paper कैसा था, इसका डिफिकल्टी लेवल कैसा था, नॉर्मलाइजेशन होगा या नहीं होगा और इसकी ओवरऑल cutoff पर क्या फर्क पड़ेगा, यानी कि सेवंथ मई को जो Exam हुआ था उसकी cutoff पर क्या फर्क पड़ेगा। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं Paper के डिफिकल्टी लेवल की। तो Paper का डिफिकल्टी लेवल सेम सेवंथ मई को जो Paper हुआ था ऐसा की ऐसा ही Paper था, उसमें कोई किसी प्रकार की ऐसा कि ये नहीं है कि ये Paper हार्ड है ये डिफिकल्ट है। सेम सेवंथ मई को जैसे Paper था वैसा का वैसा ही Paper है। जब ऐसा ही Paper है तो cutoff पर कोई किसी प्रकार का इफेक्ट नहीं पड़ेगा। अब बात करें नॉर्मलाइजेशन की, तो नॉर्मलाइजेशन क्या होता है? नॉर्मलाइजेशन होता है कि अगर एक या एक से ज्यादा शिफ्ट में Paper होता है तो, अ, उस Paper के Result को नॉर्मलाइज किया जाता है। नॉर्मलाइज में ऐसा होता है कि शिफ्ट वाइज एक स्कोर, राई स्कोर तैयार किया जाता है, उसके अकॉर्डिंग Result तैयार किया जाता है। लेकिन इसमें नॉर्मलाइजेशन नहीं होगा क्योंकि इसमें परसेंटाइल बेस पर ही Result तैयार किया जाता है एनटीए द्वारा, तो कोई नॉर्मलाइजेशन का सिस्टम नहीं होगा इसमें। हमने पहले भी देखा है कि पहले भी, अ, दो तीन शिफ्ट में Exam लगी थी और एनटीए का ये नीट का Paper pen and paper mode में होने की बजाय इसमें नॉर्मलाइजेशन सिस्टम की जरूरत नहीं है। इसमें जो Result आएगा वो परसेंटाइल बेस पर आएगा, परसेंटाइल बेस पर ही हमेशा Result आता है नीट का, और इसमें भी परसेंटाइल बेस पर आएगा। परसेंटाइल बेस का मतलब ये होता है कि सबसे जो टॉप स्टूडेंट होता है उसको 100 परसेंटाइल माना जाता है और उसके बाद में जितने भी कैंडिडेट होते हैं डिवाइड कर दिया जाता है उनसे। परसेंटाइल का सिस्टम मैं अपने वीडियो में बता चुका हूं, चैनल पर परसेंटाइल का वीडियो पड़ा हुआ है, आप चैनल सर्च करके देख सकते हैं कि किस प्रकार से ये परसेंटाइल सिस्टम होता है। अब बात करें ओवरऑल cutoff पर क्या इफेक्ट पड़ेगा इस Manipur के Paper से, तो मैं आपको बता दूँ कि इस Manipur की Exam से ओवरऑल Paper पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कुछ भी इफेक्ट नहीं होगा इससे। जैसा पेपर है, अगर ये सात होता सेवंथ मई को Manipur का तो भी वही आ, ये मार्क्स आने थे स्टूडेंट को Manipur वालों को, और अभी भी वही मार्क्स आएँगे, यानी कि इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि कैंडिडेट भी 8751 के तकरीबन Manipur स्टेट के कैंडिडेट रजिस्टर्ड है, तो इससे वैसे भी इतना ज्यादा फर्क नहीं पड़ना है। तो लास्ट में इसका कंक्लूजन यही निकलता है कि ओवरऑल cutoff पर इस पेपर से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इसमें पेपर का अगर डिफिकल्टी लेवल देखें तो Manipur का Exam भी सेवंथ ऑफ मई को जो Exam हुआ था उसी के लेवल का Exam है, सेम क्वेश्चन पेपर उसी के लेवल का है। तो किसी भी स्टूडेंट को ये टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है कि Manipur का पेपर इजी आया होगा तो उससे cutoff पर फर्क पड़ेगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप इसको घर सॉल्व करेंगे तो आसानी से सॉल्व हो जाता है, तो आपको ऐसा लगेगा कि ये पेपर इजी था काफी, लेकिन Exam हॉल में Exam प्रेशर के कारण इतने मार्क्स नहीं ले पाते हैं स्टूडेंट, इसी वजह से ऐसा लगता है कि घर में जो पेपर सॉल्व कर रहे हैं वो पेपर आपको इजी लगेगा। बाकी पेपर का difficulty level same seventh May जैसा ही था। तो लास्ट में Result यही निकलता है कि इससे कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा cutoff पर, पहले वाले तरह ही ये cutoff रहेगी इसमें। तो ये जानकारी थी पेपर के बारे में। आप हमारी Counselling सर्विस लेना चाहते हैं, हमारी बुक अवेलेबल है इसके लिए, all India quota, state, AYUSH, veterinary सभी के लिए बुक अवेलेबल है। इसको आप हमारे इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स से भी डाउनलोड कर सकते हैं या फिर हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.in से भी डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे, आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं। इसमें इसमें जो खास बात यह है 2023 के लिए इसमें चॉइस लिस्ट दी गई है और इसमें category wise, college wise, round wise cut off दी गई है, जिससे आप Idea लगा सकते हैं कि आपको कहां पर कॉलेज मिल सकती है। प्रीवियस ईयर की 4 साल की cutoff दी गई है। ऐसे ही state quota की बुक में ये सारी फैसिलिटी अवेलेबल है। बॉन्ड के बारे में जानकारी दी गई है और भी बहुत सारी जानकारी इसमें अवेलेबल है। Counselling प्रोसीजर के बारे में समझाया गया है इसमें हर एक स्टेट के बारे में। इसके बाद में जो अदर स्टेट हैं, private कॉलेज में आप admission ले सकते हैं, उसके बारे में भी इसमें समझाया गया है कितनी fees है उनकी, कहां पर आपको पॉसिबिलिटी हो सकती है, cutoff क्या रही थी प्रीवियस ईयर में और सीटें कितनी हैं, कहां कहां कौन से स्टेट में ओपन स्टेट है जहां पर आप admission ले सकते हैं। तो ये जानकारी थी पेपर के बारे में। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और इस वीडियो को लाइक व ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। जैसे ही चैनल को सब्सक्राइब करेंगे हम जो भी वीडियो डालेंगे आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाएंगे। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।